Hello everyone, welcome back to my channel CHO Findings. तो आज हम डिस्कस करेंगे लैब रजिस्टर के बारे में। HWC पर दो तरह के लैब रजिस्टर बनते हैं। एक लैब रजिस्टर होता है जिसमें आपको पेशेंट का डायग्नोस्टिक टेस्ट करना होता है और उसकी रिपोर्ट उसमें फिल की जाती है। दूसरे लैब रजिस्टर में आपको कंज्यूमेबल दिखाना होता है। जितने भी डायग्नोस्टिक टेस्ट किट आपके पास अवेलेबल हैं उनका कंज्यूमेबल आपको एक तारीख से तीस तारीख तक दिखाना होता है।
चलिए
जानते हैं किस तरह का लैब रजिस्टर का फॉर्मेट आपको बनाना है। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
इस तरह का लैब रजिस्टर आपको अपने HWC पर बनाना है। ये सभी आपको कॉलम बनाने हैं। सबसे पहले कॉलम में आप सीरियल नंबर लिखेंगे। सेकंड कॉलम में आपको ओपीडी रजिस्ट्रेशन नंबर लिखना है। ओपीडी रजिस्ट्रेशन जो आप डेली ओपीडी करते हैं उसमें मिल जाएगा। नेक्स्ट कॉलम है name and address of the patient. यहाँ पर आपको पेशेंट का नाम लिखना है और एड्रेस लिखना है। इसको आप अलग-अलग कॉलम में भी कर सकते हैं। नेक्स्ट है एज। नेक्स्ट कॉलम है उसका जेंडर और उसके नेक्स्ट है कंप्लेंट ऑफ पेशेंट। आपने, अ, उसका डायग्नोस्टिक टेस्ट किस वजह से किया है, उसकी पेशेंट की आपको इसमें कंप्लेन लिखनी है। जैसे कोई फीवर का पेशेंट आया है, आपने उसका मलेरिया टेस्ट किया है तो यहाँ पर आपको उसकी कंप्लेंट डालनी है। नेक्स्ट कॉलम है name of the diagnostic test. आपने कौन सा टेस्ट किया है उसका नाम लिखना है। नेक्स्ट है रिजल्ट ऑफ लैब इन्वेस्टिगेशन, उसका क्या रिजल्ट आया है, पॉजिटिव आया है या नेगेटिव आया है, वो आपको यहाँ पर लिखना है। नेक्स्ट रजिस्टर है आपका, ये भी आपका लैब से संबंधित रजिस्टर है, डायग्नोस्टिक टेस्ट ट्रैकर। इसमें आपको क्या करना है, जितने भी आपके पास डायग्नोस्टिक टेस्ट किट अवेलेबल है, जैसे हीमोग्लोबिन किट है, यूरिन टेस्ट किट है और आयोडीन साल्ट टेस्ट किट है, यूरिन स्ट्रिप है, ये सभी जितनी भी आपके पास डायग्नोस्टिक टेस्ट किट हैं उनका ट्रैकर लेना है। मतलब आपको इसमें इसका कंज्यूमेबल दिखाना है। एक तरह से आप इसको डायग्नोस्टिक टेस्ट स्टॉक रजिस्टर भी बोल सकते हैं। सबसे पहले इस रजिस्टर में आपको ऊपर की साइड यहाँ पर मंथ लिखना है कॉर्नर में। उसके बाद आपको कॉलम बनाने हैं। सबसे पहले कॉलम में आप सीरियल नंबर लिखेंगे। नेक्स्ट कॉलम में आप आइटम का नाम लिखेंगे। जो भी आपके पास डायग्नोस्टिक टेस्ट किट है उसका आप नाम लिखेंगे, जैसे हीमोग्लोबिन है, यूरिन टेस्ट है और यूरिन स्ट्रिप है, ब्लड शुगर है, मलेरिया है, एचआईवी है, तो यहाँ पर आपको नाम लिखना है। नेक्स्ट कॉलम में आप लिखेंगे ओपनिंग क्वांटिटी। आपके पास जितनी उस मंथ में ओपनिंग क्वांटिटी का मतलब पिछले मंथ से आपके पास इस मंथ में कितनी किट अवेलेबल है, कितनी टेस्ट किट अवेलेबल है, वो आपको यहाँ पर क्वांटिटी में लिखना है। जैसे एचआईवी टेस्ट किट होती है, एक बॉक्स में पचास किट आती है। आपको अगर पचास मिली है और उसमें से कुछ खर्च हो चुकी हैं, जैसे, अ, फोर्टी सिक्स हो, अ, बची है आपके पास, तो आपको यहाँ पर फोर्टी सिक्स लिखना है। मतलब ओपनिंग क्वांटिटी लिखनी है उस मंथ की आपको। नेक्स्ट मंथ में यहाँ पर डेट वाइज आपको दिखानी है।
जैसे एक तारीख में आपकी दो किट ख़त्म हो गई है तो यहाँ पर दो लिखना है, यहाँ पर दूसरी तारीख में एक हुई है या कुछ भी नहीं हुई है तो नो लिखना है या फिर खाली छोड़ देना है। आपको पूरे मंथ की एक एक तारीख यहाँ पर डालनी है और यहाँ पर मंथ की डेट वाइज आपको कॉलम बना लेने हैं। अगर एक मंथ में तीस दिन है तो आपको तीस कॉलम बनाने हैं और इकतीस दिन है तो इकतीस कॉलम बनाने हैं। उसके बाद टोटल यूज्ड, यहाँ पर आपको सारे मंथ की टोटल जोड़ के यहाँ पर लिखनी है और उसके बाद यहाँ पर क्लोजिंग क्वांटिटी। क्लोजिंग क्वांटिटी का मीन्स जितनी आपकी ओपनिंग क्वांटिटी थी उसमें से आपको ये टोटल माइनस कर देना है। उसके बाद निकल के आ जाएगी आपकी क्लोजिंग क्वांटिटी।
इस तरह से आप
आपको diagnostic test tracker register बनाना है। इसको आप डायग्नोस्टिक टेस्ट स्टॉक रजिस्टर भी बोल सकते हैं और आपको इसमें अपने HWC पर होने वाली चौदह जांच लिखनी है। अगर किसी भी जांच की आपके पास स्ट्रिप अवेलेबल नहीं है, जैसे फाइलेरियासिस टेस्ट है, इसकी अगर आपके पास किट अवेलेबल नहीं है तो यहाँ पर आप नॉट अवेलेबल लिखेंगे। जिसकी भी आपके पास किट अवेलेबल नहीं है उस तारीख तक आप नॉट अवेलेबल लिख देंगे।
और हमारे।
HWC पर होने वाली चौदह जांचें मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में शेयर करूंगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दें ताकि न्यू वीडियो के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। Thank you.